हेलो फ्रेंड्स, अर्थशास्त्र के विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने वाले प्रश्नों में एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत में निर्धनता का प्रथम आकलन किसने किया था? तो भारत में गरीबी या निर्धनता का पहला आकलन लकड़ावाला समिति ने किया था। लकड़ावाला समिति का गठन 1993 में किया गया था और इसकी, इसके अध्यक्ष थे प्रोफेसर डी टी लकड़ावाला। उन्हीं के नाम पर इस समिति का नाम लकड़ावाला समिति रखा गया था। 2011 तक आधिकारिक गरीबी रेखा जो है अभी बताई जाती है, यह लकड़ावाला समिति की सिफारिशों पर ही आधारित थी। लकड़ावाला समिति के अनुसार एक गरीब वह है जो इन औसत आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर सकता है। इस समिति ने प्रति व्यक्ति परिवार का उपभोग व्यय के आधार पर गरीबी रेखा का निर्धारण किया था या परिभाषित किया था। समिति ने गरीबी रेखा के आकलन के लिए सीपीआई आईएल औद्योगिक मजदूरों के लिए जो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक होता है और सीपीआईएल जो कृषि मजदूरों के इंडस्ट्रियल लेबर लेबर हो गया आईएल और एग्रीकल्चरल लेबर हो गए एएल। तो कृषि मजदूरों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जिसे सीपीआईएल कहते हैं, उसका इस्तेमाल किया। पहले के अनुमानों में स्वास्थ्य और शिक्षा दोनों को बाहर रखा गया था क्योंकि उन्हें राज्यों द्वारा प्रदान किए जाने की उम्मीद थी। गरीबी की गणना करने में या आकलन करने की विधि में पहले प्रति व्यक्ति घरेलू व्यय का अनुमान लगाना शामिल है, जिस पर औसत ऊर्जा मानदंड पूरा किया जाता है और फिर उस व्यय के साथ गरीबी रेखा के रूप में परिभाषित किया जाता है, जो प्रति व्यक्ति अनुमानित मूल्य से कम व्यय वाले घरों में रहते हैं। लकड़ावाला समिति सूत्रों का नतीजा था कि गरीबी रेखा के नीचे के लोगों की संख्या लगभग दुगनी हो गई थी। उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में गरीबी रेखा के नीचे लोगों की संख्या पूरी जनसंख्या का 16 था। लकड़ावाला गणना के तहत यह बढ़कर 36 पॉइंट हो गया। गरीबी रेखा इस प्रकार निर्धारित की गई थी कि उनसे ऊपर का कोई भी व्यक्ति कपड़ा और आश्रय के अलावा ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में 2400 कैलोरी ग्रामीण क्षेत्र में और शहरी क्षेत्र में 2100 कैलोरी की खपत का खर्च उठा सकेगा। यह कैलोरी खपत की समिति से ली गई और इसे इसका गरीबी रेखा के आकलन में इसका प्रयोग किया गया। यह अलग समिति की देन थी।